हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, एक्चुअली में रिलेशन बनाना प्रेगनेंसी के दौरान, यानी कि इंटरकोर्स सेक्स करना, पति के कांटेक्ट में आना क्या सेफ होता है और क्या ऐसा आप थर्ड ट्राइमेस्टर में करती हैं तो इससे Delivery जल्दी हो जाती है? और फ्रेंड्स, कब रिलेशन बनाना सही हो सकता है इवेंचुअली अगर आप नार्मल डिलीवरी चाहती हैं, ये कई सारी बातें आप सोचती ही रहती हैं। कई बार डॉक्टर आपको इतना ज़्यादा डीपली जाकर नहीं बताते हैं और ना ही आप पूछ पाती हैं। ऐसा भी संभवतः कई सारी महिलाओं के साथ होता है। देखिए फ्रेंड्स, एक्चुअली में रिलेशन एक इतनी इंपॉर्टेंट बात होती है प्रेगनेंसी के दौरान, क्योंकि प्रेगनेंसी पूरे नौ मंथ की जर्नी होती है। नौ महीने के अंदर आपको सेक्स करना चाहिए या नहीं चाहिए, साथ ही साथ लास्ट के कुछ महीनों में क्या बातें हैं, क्या सावधानियां हैं वो रखनी ही चाहिए ताकि कि समस्या कोई भी खड़ी ना हो जाए, बच्चे को लेकर के आपको कोई नुकसान ना हो जाए। ये काफ़ी ज़्यादा समझना इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि सैंतीस हफ्तों की Delivery जो होती है वो बहुत अच्छी होती है। सैंतीस हफ्तों तक आपके बच्चे का ग्रोथ बहुत अच्छे से हो जाता है। लेकिन कब कब रिलेशन मत बनाइएगा। तो देखिए, अगर आपके शरीर में आपको डायग्नोस किया गया है, सोनोग्राफी में आया है रिपोर्ट में कि प्लासेंटा को लेकर के कोई प्रॉब्लम है, ठीक है, लो लाइन प्लासेंटा है, प्लासेंटा प्रीविया की प्रॉब्लम है, या फिर फ्रेंड्स आपका बेबी कमज़ोर है। कई बार ऐसा होता है ना कि आपकी बेबी का जो ग्रोथ है वो उस तरह से नहीं हो रहा है जितने मंथ में होना चाहिए, जितने वीक में होना चाहिए, ठीक है, आपको कोई दिक्कत है, आपको हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, या फिर ऐसे कई सारी दिक्कतें होती हैं महिलाओं के शरीर के अंदर, तो ऐसी कोई सिचुएशन है तो ऐसे सिचुएशन में, या फिर ट्विंस बेबी है, मान लीजिए एक से दो बच्चा है, या फिर फ्रेंड्स आपको काफ़ी ज़्यादा पेट में दर्द हो जाता है रिलेशन बनाने के तुरंत बाद, तो ऐसी कुछ परिस्थितियां होती हैं जिसमें कि रिलेशन बनाने के लिए मना किया जाता है। डॉक्टर क्लियरली नो बोलते हैं, नो मीन्स नो, एक बार भी नहीं करना है। ऐसी कंडीशंस में ब्लीडिंग स्टार्ट होने के चांसेस होते हैं, कई बार मिसकैरेज होने के चांसेस होते हैं, इस वजह से डॉक्टर आपको मना कर देते हैं। तो उनके गाइडलाइन को ध्यान से समझिए और ये गलती आप मत करिएगा। दूसरी बात, पहली जो ट्राइमेस्टर का पहला जो भाग होता है, हिस्सा होता है, पहला, दूसरा, तीसरा महीना, ये फर्स्ट ट्राई फर्स्ट ट्राइमेस्टर जो होता है वो थोड़ा सा सेंसिटिव होता है, क्योंकि इस दौरान आपकी प्रेगनेंसी स्टेबल होती रहती है, भ्रूण काफ़ी ज़्यादा छोटा होता है, उसको नुकसान पहुंच सकता है, चोट लग सकती है। इसकी वजह से कई बार आपकी अगर पहली प्रेगनेंसी है तो आपको मना कर दिया जाता है कि तीन महीने तक पति से दूरी बनाकर रखिए। तो ये जो दो बातें हैं, ये चीज़ आप ध्यान में समझ लीजिए। अगर आपका पहले प्रीमैच्योर Delivery हो चुका है, सेकेंड Delivery के कंडीशन में अगर पहले आपका बेबी समय से पहले दुनिया में आ चुका है, प्रीमैच्योर Delivery हो चुकी है, मेडिकल हिस्ट्री में कोई भी दिक्कत है, तो आप रिलेशन नहीं बनाएंगी। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए भी है और आपके बेबी के लिए भी है। अब चलिए हम बात करते हैं कि रिलेशन बनाने से क्या होता है, कब रिलेशन सेफ होता है। देखिए, अगर आप सेक्स करना ही चाहती हैं तो पहले तो खुलकर डॉक्टर से पूछ लीजिए, बात कर लीजिए। दूसरी बात फ्रेंड्स, जब आप रिलेशन मेंटेन करती हैं तो रिलैक्सिंग नाम का एक हार्मोन जो है शरीर में होने लगता है डेवलप, और ये जो है भारी संख्या में आपके थर्ड ट्राइमेस्टर में आठवें महीने से चालू हो सकता है। तो प्रेगनेंसी बनाने का जो सबसे सेफ टाइम होता है वो आपका सेकेंड ट्राइमेस्टर यानी छठा सातवां महीना होता है, पांचवा महीना होता है। तो इन महीनों में आप सेफली कांटेक्ट में रह सकती हैं। इसके अलावा आगे के थर्ड ट्राइमेस्टर का जो सातवां, आठवां और नौवां महीना होता है, इसमें अधिक से अधिक रिलेशन मत बनाइएगा जब तक कि आपकी ड्यू डेट नहीं आ जाती है। ड्यू डेट अगर मान लीजिए आ गई है, बिल्कुल ही आज या कल में है और आपको लेबर पेन नहीं आया है, ऐसी परिस्थिति में आप रिलेशन बना सकती हैं, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि रिलैक्सिंग हार्मोन आपके शरीर में डेवलप होता है जो कि कॉन्ट्रैक्शन पेन्स को स्टार्ट करता है, आपके यूट्रस के संकुचन को, कॉन्ट्रैक्शंस को बढ़ाता है, जिसकी वजह से लेबर पेन जल्दी आते हैं। इसी वजह से मैंने कहा कि आठवें या सातवें महीने में आप रिलेशन बनाने लगती हैं, अधिक बनाती हैं, तो आपको पहले ही Delivery हो जाएगी। ऐसा काफ़ी सारी महिलाओं के साथ हो चुका है, सर्विक्स खुलने लग जाता है। आपको भी पता है कि 10 सेंटीमीटर तक बच्चेदानी का मुंह खुलता है और बेबी हो जाता है। तो कई बार पेट में दर्द होने लगेगा, कॉन्ट्रैक्शन पेन पहले ही आ जाएंगे, आपका सर्विक्स का मुंह खुल जाएगा। सातवें आठवें महीने में Delivery सेफ नहीं मानी जाती है। ऐसे बच्चों को एनआईसीयू में रहना पड़ता है क्योंकि वो सांस लेने के लिए या फिर उनका लंग्स जो है प्रॉपर वर्क नहीं करता है, तो इसकी वजह से महिलाओं को दिक्कत हो सकती है। बेबी को पाँच या दस दिन के लिए एनआईसीयू में रहना पड़ सकता है। ये भी काफ़ी ज़्यादा उस समय टेंशन की बात हो जाती है जब आपको पता चलता है कि बच्चा आपको गोदी में नहीं मिला है, वो एनआईसीयू में जाएगा, तो अनहेल्दी बेबी हो जाता है। इस वजह से इस बातों का जरूर ध्यान रखिए। अब दोस्तों, रिलेशन बनाए बिना तो आप नहीं रह सकती हैं। वैवाहिक जीवन में रिलेशन बनाना भी महत्वपूर्ण है क्योंकि यह पति पत्नी को मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा संतुष्टि भी देता है, आपको खुशी का एहसास कराता है, एक बॉन्डिंग आपकी अच्छे से बनती है, आप काफ़ी अच्छे से तालमेल बना के अपने जीवन को अच्छे से खुशहाल पूर्वक चलाते हो। लेकिन फ्रेंड्स, जो सेफ जो पोजीशन होते हैं उसको ट्राई करिए। अगर आपके शरीर में कोई भी दिक्कत आपको महसूस नहीं होती है रिलेशन के वक्त, रिलेशन के बाद आपकी रिपोर्ट सब नॉर्मल है, डॉक्टर ने आपको ओके कहा है क्योंकि आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी है, तब आप रिलेशन बना सकती हैं। लेकिन आप अपने पार्टनर को सुनिश्चित करें कि आपको कोई दिक्कत नहीं है, जो भी पोजीशन ट्राई करें, ये आपका व्यक्तिगत मामला है, इसको आप बहुत अच्छे से समझती हैं। तो फ्रेंड्स, I really hope कि इस तरह से अगर आप रिलेशन बनाती हैं, मेंटेन करती हैं, तो उम्मीद करती हूँ कोई प्रॉब्लम, कोई परेशानी नहीं आएगी। फिर भी कोई मन में चल रही प्रश्न है तो आप मुझसे पूछ लीजिए। आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकती हैं या फिर आप मुझे फेसबुक पेज पे फॉलो कर सकती हैं, पूजा घर संसार उसकी आईडी है। और इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कर लीजिएगा। ऐसे ही बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ और इंफॉर्मेटिव टिप जो आपके काफ़ी काम आएगी, बहुत हेल्पफुल होगी उससे देखने के लिए। तो मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। पूरा ध्यान रखिएगा अपना। Take care guys, thanks for watching.